जी है वो अप्रतीम है अडवाणी जी का ये सम्मान इस बात का प्रतीक है कि राष्ट की सेवा में अपना जीवन खपाने वालों को राष्ट कभी भुलाता नहीं है मेरा सवभाग्य रहा कि लाल कृष्ण अडवाणी जी का स्थने उनका मारदर्शन मुझे निरंतर मिलता रहा है कि मैं आदर्णी अडवाणी जीज के दिर्गायों होनों की कामना करता हूं और उन्हें ओडिशा की महान धर्पी से समस्त देश्वास्यों की तरफ से बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों हमने ओडिशा को सिख्षा का कौशल विकास का एक महत्वप्रण केंद्र बनाने के लिए निरंतर प्रयास किये बीते दसक में ओडिशा को जो आधुनिक संसान मिले हैं सिख्षा संसान मिले हैं वो यहां के युवाओं का भाग्य बदल रहे हैं कि आईसर ब्रह्मपूर हो यह बोमनेश्वर का इंस्टिटूट अब केमिकल टेकनोलोजी ऐसे अनेक संस्तान यहां स्थाफिट किये गए हैं अब आया एम संबलपूर भी मैंनेजमेंट के आदुलिक संस्तान के रूप में ओडिसा की भूमिका को और ससक्त कर रहा है मुझे आध है तीन साल पहले कोरोना काल में ही मुझे आया एम के इस केमपस के सिलान्यास का आउसर मिला था अनेक रुकावटों के बावजूद अब यह शांदार केमपस बनकर तयार है और आप लोगों का जो उत्सा में देख रहा हुने उसे मुझे लगता है कि केमपस आपको कितना प्यारा लग रहा है मैं इसके निर्मार्ट से जुड़े सभी साथ्यों की प्रसौंसा करता हूं साथ्यों विक्सीद भारत के लक्ष को हम तभी प्राप्त कर सकते हैं जब भारत का हर राज्य विक्सीद बने इसलिए बीते वर्षों में हमने ओडिसा को हर शक्कर में अधिक से अधिक सपोर्ट किया है केंद्र सरकार के प्रयासों से ओडिसा आज पैट्रोलियम और पैट्रो केमिकल के शेत्र में भी नई उचाई प्राप्त कर रहा है पिछले दस सालों में ओडिसा में पैट्रोलियम और पैट्रो केमिकल क्षेत्र में सवा लाग करोड रुप्य से अधिक का निवेश किया गया है भीते दस वर्षों में पहले की तुलना में रेलवे के विकास के लिए उडिसा को बारा गुना जादा बजेट दिया गया है भीते दस वर्षों में प्रदान मंत्री ग्रामीड सड़क योजना के तहट ओडिसा के गावों में करीब पच्चास हजार किलोमेटर सड़के बनी है राज्य में चार हजार किलोमेटर से अधिक नए नेशनल हाइवे का निर्माण भी हुआ है आज भी यहां नेशनल हाइवे उससे जुड़ी तीन बड़ी परियोजनों का लोकारपन किया गया है इन प्रोजेक्ट से जार्खन और ओडिसा के बीच इंटर स्टेट कनेक्टिविटी बढ़ेगी और यात्रा की दूरी भी कम होगी इस खेत्र खनन बिजली और इस पाद उद्योग की संभावनाओं के लिए जाना जाता है इस नई कनेक्टिविटी से इस पूरे खेत्र में नए उद्योगों के लिए संभावनाय बनेगी रोजगार के हजारों नए आउसर बनेंगे आज संभलपूर ताल्चे रेलखन का दोहरी करम जार तर्भा से सोनपूर सेक्शन तक नई रेल लाइन का भी शुबारम हो रहा है पूरी सोनपूर एक्सप्रेस से सुबनपूर जिला यानि हमारा सोनपूर जिला आज रेल कनेक्टिविटी से जुड़ रहा है इससे स्रद्धालों के लिए भगवान जगनात का दर्शन करना और आसान हो जाएगा ओडिसा के हर परिवार को परियाप और सस्ती भीजली मिले इसके लिए हम निरंतर प्रयात्रस है अज जिन सूपर क्रिटिकल और अल्ट्रा सूपर क्रिटिकल थर्मत प्रांस का उज़ाणनी आ हुआ है उनका लक्ष भी यही है भाई और बैनों बीते दस वर्सों में केंद्र सरकार ने जो नीतिया बनाई है उनका उडिसा को बहुत अधिक फाइदा हुआ है हमने खनन के खेत्र में जो नए रिफॉर्म किये है उडिसा उसका बहुत बड़ा लाबारते रहा खनन निति में बढ़लाव के बाद उडिसा की आए में दस गुना की वृद्धी हुई है पहले खनीज उत्पादन का लाब उनक शेत्रों और राज्यों को उतना ही मिल पाता था जहां से खनन होता है हमने इस निति को भी बदला केंद्र की भाजबा सरकार ने डिस्ट्रीक मिनरल फाउंडेशन का गटन किया इसे खनीज से हुई आयका एक हिस्सा उसी छेत्र में विकास के लिए लगाना सुनिश्चित हुआ इससे भी ओडिसा को अब तक करीब करीब 25,000 करोड रुपे से अधिक मिल चुके हैं यह पैसा जिस खेत्र में खनन हो रहा है वहां के लोगों के कल्यान के काम आ रहा है मैं ओडिसा की जनता को आस्वस्त करता हूं कि केंद्र सरकार इसी समर्पित भाव से ओडिसा के विकास के लिए काम करती रहेगी साथियों मुझे यहां से एक बहुत बड़े कारकम में जाना है खुले मादान में जाना है तो वहां विजाज भी कुछ और होता है तो मैं यहां लंबा समय आपका नहीं लेता हूं लेकिन वहां मैं जड़ा अधिक समय ले करके काफी बाते करूंगा 15 मिनिट के बाद उस कारकम में पहुंचूंगा एक बार फिर आप सभी को विकास कारियों के लिए मैं बहुत बहुत बदाई देता हूं और मेरे युवास साथियों को विशेस बदाई बात बात धन्यवाद